बॉलिवुट के भाईजान यानि सल्मान खान की लव लाइफ पर अक्सर चर्चा होती रहती है उनका दिल आज तक कई अभिनोत्रियों के लिए धड़का है लेकिन वो अभी भी सिनेमा की दुनिया के मोस्ट एलिजिबल बैचलर है सल्मान का दिल कई बार तूटा है और इस बात का खुलासा खुद अभिनیता ने हाल ही में दिए एक इंटर्विव में किया है किसी का भाई किसी की जान के लिए सुर्कयां बटोर रे सल्मान खान जल्द ही एक शो में शिरकत करने वाले हैं जिसमें उनकी लव लाइफ को लेकर कई तरह के सवाल किये गए शो के लेटिस प्रोमो में सल्मान खान इन सवालों के जवाब देते नजरा सामने आई छोटी से प्रोमो वीडियो में अंकर ने सल्मान से फिल्म के ट्रेलर लॉंच पर उनके मोव ओन वाले कॉमेंट के बारे में पूछा और कहा कि वो पिछले कई वर्षों से एक को छोड़कर दूसरी अभिनेतरी पर जा रहे हैं इस सवाल पर सल्मान हस पड़े और बस इतना ही कहा मैं प्यार में बदकिस्मत हुसर वहीं होस्ट ने पूछा आजकल आपकी जान कौन है आप किसके लिए कमिट्ट है इस पर सल्मान ने कहा सर आजकल मैं सिर्फ भाई हूँ अभिनेता के इतना कहते ही वहाँ पर बैठे सभी लोग जोर जोर से हसने लगे सल्मान ने कहा जिसे मैं चाहता था कि वह मुझे जान कहे वह भी मुझे भाई कह रही है तो अब मैं क्या करूँ सल्मान खान के वर्फरंट की बात करे तो अभिनेता को हाली में फरहाद सामजी द्वारा निर्देशित फिल्म किसी का भाई किसी की जान में देखा गया था इस फिल्म को शमिक्षकों से लेकर दर्शकों तक किसी की भी अच्छी प्रतिक्रिया नहीं मिली है सिनेमा घरों में एक हफ्ते के बाद फिल्म का कुल कलेक्शन 90.15 करोर रुपए हो गया है किसी का भाई किसी की जान तमिल फिल्म वीरम का हिंदी रीमेक है इस साल सलमान की दो और फिल्म में सिनेमा घरों में रिलीज होने वाली है सलमान खान की दूसरी रिलीज ये अश्राज फिल्म की टाइगर 3 होगी जिसमें कटरीना कैफ मुख्य भूमिका में होंगी आपको बता दे सलमान खान की लव लाइफ किसी से छिपी नहीं है उनका नाम बहुतों के साथ जोड़ा गया है उनकी गल्फिन की लिस्ट में संगीता बिजलानी, अश्वरिया राय, यूलिया वंतूर जैसे कई नाम शामिल है सलमान खान और संगीता का रिष्टा बहुत आगे तक बढ़ गया था दोनों शादी भी करने वाले थे मगर बाद में सलमान खान मुकर गए इसके बाद सलमान के लाइफ में अश्वरिया राय के इंट्री हुई दोनों काफी चाइम तक रिलेशनशिप में रहे मगर सलमान और अश्वरिया का भी ब्रेक अप हो गया इसके बाद से सलमान के लाइफ में कई एक्ट्रिस आई और गई बगर भाय जान अब तक शादी के बंधन से दूर है फिलाल इस वीडियो में इतना ही आप देखते रहे मियो वल्फ को जाते जाते हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दे साथ ही हमारे फेस्बुक पेज को भी लाइक कर दे वीडियो देखने के लिए शुक्रिया